नमस्कार प्रिय विद्यार्थियों, यूट्यूब चैनल पे आपका स्वागत है। मैं Bhawani Shankar Pareek, assistant professor zoology, SBD government PG college Sardarshahar Churu. आज का जो व्याख्यान मैं रिकॉर्ड करने जा रहा हूँ, ये ये व्याख्यान आप सभी विद्यार्थियों के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। इस व्याख्यान को आप प्रारंभ से अंत तक इसको सुनना। यह जो व्याख्यान मैं देने जा रहा हूँ या रिकॉर्ड करने जा रहा हूँ, वो आप सभी जानते हैं कि आनंदम एक नया विषय आपके लिए जोड़ा गया है। कॉलेज शिक्षा राजस्थान जयपुर ने एक नई और एक अनूठी पहल की है और इसके अंतर्गत आनंदम एक नए विषय के रूप में अभी प्रथम वर्ष के विद्यार्थियों के लिए ये जोड़ा गया है। बहुत सारे विद्यार्थियों के मन में ये शंकाएं हैं कि आनंदम क्या है, इसमें उनको क्या करना होगा, इसकी परीक्षा कैसे होगी, परीक्षा होगी अथवा नहीं होगी, इसके मार्क्स जोड़े जाएंगे या नहीं जोड़े जाएंगे, कौन सी किताबें उसके लिए पढ़नी है, पढ़ना है या नहीं पढ़ना है। तो ये ऐसी बहुत सारी जो शंकाएं हैं वो विद्यार्थियों के मन में उठ रही हैं। प्रत्येक कॉलेज के प्राचार्य को ऐसे आदेश दिए गए हैं कि आनंदम को लेकर अभी ऑनलाइन माध्यम में कार्रवाई की जाए और इसी के अंतर्गत सभी जो महाविद्यालयों में प्रथम वर्ष के विद्यार्थी, चाहे वो कला संकाय से हैं या वाणिज्य संकाय से या विज्ञान संकाय से हैं, सभी विद्यार्थियों को व्हाट्सएप ग्रुप से जोड़ा गया है। प्रत्येक संकाय के विद्यार्थियों के लिए अलग-अलग जो आचार्य हैं या जो प्रोफेसर्स हैं उनको नियुक्त किया गया है, उनको मेंटर के रूप में नियुक्त किया गया है और प्रत्येक संकाय के लिए एक व्हाट्सएप ग्रुप बनाया गया है। उस व्हाट्सएप ग्रुप में जो विद्यार्थी हैं उनको जोड़ा गया है। जैसा कि आप सभी व्हाट्सएप ग्रुप में जुड़े हों, आपने अभी देखा है कि आनंदम नाम से जो व्हाट्सएप ग्रुप बनाया है उसमें आप सभी जुड़े हुए हैं। बहुत सारी महत्वपूर्ण सूचनाएं ग्रुपों में हमने साझा कर दी हैं, लेकिन फिर भी सभी प्रकार की शंकाओं का समाधान आपके नहीं हो पाया है। तो इन सारी शंकाओं का समाधान करने के लिए आपके मन में जो जो क्योरीज जो उठ रही हैं उन सभी का यहाँ पर समाधान करने के लिए ये वीडियो मैं बनाने जा रहा हूँ। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि आनंदम क्या है। जैसा कि मैंने बताया कि आयुक्तालय या कॉलेज शिक्षा राजस्थान जयपुर की एक नई और अनूठी पहल है। इस बार इसको केवल प्रथम वर्ष के विद्यार्थियों के लिए ये विषय जोड़ा गया है, जिसमें स्नातक प्रथम वर्ष और स्नातकोत्तर प्रथम वर्ष दोनों जो कोर्स हैं उनके प्रथम वर्ष के विद्यार्थियों के लिए ये एक नए विषय के रूप में जोड़ा गया है। आनंदम है वो बिल्कुल एक प्रैक्टिकल पेपर है, एक प्रैक्टिकल विषय है। इसमें आपको थ्योरेटिकली ना तो इसका कोई एग्जाम होगा, ना आपको कोई इसके लिए कोई पुस्तक पढ़नी है, ना ही आपको इसके लिए किसी प्रकार की सीरीज या कोई पासबुक वगैरह आपको इसके लिए पढ़ना है। ये बिल्कुल एक प्रैक्टिकल पेपर है। इसमें करना ये है कि यह जो पेपर है या यह जो विषय है वह विद्यार्थियों में एक सेवा भाव उत्पन्न करने के लिए, एक आपसी सामाजिक सौहार्द विकसित करने के लिए, समाज की सेवा के लिए, एक मन की प्रसन्नता के लिए और एक सकारात्मक सोच को बढ़ावा देने के लिए ये विषय जो है वो जोड़ा गया है।
इसके अंतर्गत प्रत्येक विद्यार्थी को कुछ अच्छे कार्य अपने दैनिक जीवन में करने होंगे। वो अच्छे कार्य व्यक्तिगत रूप से भी विद्यार्थी करेगा, साथ साथ में समूह के रूप में भी वो अच्छे कार्य करेंगे और उन अच्छे कार्यों का जो रिकॉर्ड है वो संधारित किया जाएगा। उन अच्छे कार्यों के रिकॉर्ड के आधार पे आपके मार्क्स बनेंगे। और सबसे महत्वपूर्ण बात जो मैं आपको बताने जा रहा हूँ, इस विषय के जो अंक होंगे वो अंक आपके अंक तालिका में प्रदर्शित होंगे, यानी वो आपके श्रेणी निर्धारण में जोड़े जाएंगे। सब्जेक्ट जो बाकी जो सब्जेक्ट है उनके मार्क्स के साथ ये मार्क्स भी जुड़ेंगे और आपका जो टोटल जो परसेंटेज है वो इन्हीं मार्क्स से जोड़कर निकाला जाएगा। तो आप इसको बिल्कुल पूरी गंभीरता से इसको लें और इसके अनुसार या इसके अंतर्गत जो भी आपको कार्य करने हैं वो जो मैं आपको बताऊंगा वो पूरी गंभीरता के साथ आप करें, क्योंकि इसके जो मार्क्स हैं वो आपके श्रेणी निर्धारण में वो जोड़े जाएंगे। तो आनंदम क्या है, इसके कुछ बिंदु जो हैं उस कुछ बिंदुओं के आधार पे मैं इसको यहाँ पर डिस्कस करता हूँ। यह बिल्कुल एक अनिवार्य और आकलित विषय है, मतलब इसके जो मार्क्स होंगे वो आपके पाठ्य आपके जो मार्कशीट है उसमें जोड़े जाएंगे। आपका जो वार्षिक जो परीक्षा का सिस्टम अपने कॉलेज में चलता है, इस वार्षिक परीक्षा के सिस्टम में, इस व्यवस्था में ये जो पेपर होगा वो आपके सौ अंक का होगा। इसमें पचास अंक जो होंगे वो आपके व्यक्तिगत यानी पर्सनल जो भी आप अच्छा कार्य करेंगे, आपकी जो पर्सनल कार्यों की जो डायरी होगी उसके आधार पे दिए जाएंगे। और बाकी जो पचास अंक हैं वो आपके सामूहिक गतिविधियों या सामूहिक रूप समूह बनाकर आप जो एक प्रोजेक्ट पूरा करेंगे उस प्रोजेक्ट के अनुसार वो पचास जो अंक हैं वो आपके दिए जाएंगे। तो ये कुल मिला के ये सौ अंक का होगा और ये जो अंक हैं वो आपकी मार्कशीट में प्रदर्शित होंगे और श्रेणी निर्धारण में उनको जोड़ा जाएगा। इसमें इसके अंतर्गत जैसे ही आपकी रेगुलर क्लासें शुरू होंगी, अभी तो कोविड नाइन्टीन के कारण क्लासें नहीं हो पा रही हैं, तो इसमें यह भी प्रावधान किया गया है कि प्रत्येक कॉलेज में एक टाइम टेबल के अनुसार तीस मिनट का इसका एक कालांश होगा। उस कालांश के अंतर्गत आपको जो नैतिक शिक्षा से संबंधित कुछ अच्छी बातें हैं वो आपके पढ़ाई जाएंगी, उनको शेयर किया जाएगा। अभी इसको केवल स्नातक प्रथम वर्ष और स्नातकोत्तर पूर्वार्ध यानी प्रीवियस की जो क्लासें हैं उनके लिए ये जोड़ा गया है। लेकिन आगे आगे जैसे आप सेकेंड ईयर में जाओगे तो आपके सेकेंड ईयर में भी जुड़ेगा, फिर आप जैसे फाइनल ईयर में जाओगे तो फाइनल ईयर में भी ये जुड़ेगा। इसके अंतर्गत मैंने आपको बताया कि इसमें दो प्रकार की गतिविधियां हैं, एक व्यक्तिगत और दूसरी सामूहिक। व्यक्तिगत गतिविधि के अंतर्गत प्रत्येक जो विद्यार्थी है वो अपने दैनिक जीवन में जो भी कोई अच्छा कार्य करेगा, जैसे आपने मान लो कहीं वृक्षारोपण किया, आपने किसी बुजुर्ग या किसी दिव्यांग की सहायता की, आप कहीं जा रहे थे, आपको रास्ते में कहीं नल जो है वो चालू दिखाई दिया, सार्वजनिक जो नल है वो चालू दिखाई दिया, आपने उसको बंद कर दिया, कहीं कोई इलेक्ट्रॉनिक उपकरण जो कोई चालू था उसको आपने बंद कर दिया, कहीं कोई कचरा बिखरा हुआ था आपने उसको उठाया और कचरा पात्र में डाल दिया। ऐसे बहुत सारे अपने दैनिक जीवन में अपन ऐसे जो कार्य हैं वो देखते हैं या फिर हम करते भी हैं, तो उन कार्यों का आपको वो कार्य करने हैं। साथ में उसकी आपको एक फ़ोटो लेनी होगी या फिर आप एक वीडियो बना सकते हैं। उस फोटोज और वीडियो को आप अपने पास रखोगे। साथ साथ में आपको एक दैनिक डायरी है वो मेंटेन करनी होगी। उस डायरी में आप प्रत्येक दिन के दौरान किए गए जो अच्छा कार्य जो आपने किया गया है, आपने जो किया है उसको आप रिकॉर्ड करोगे, उसमें आप लिखोगे, उसका विवरण दोगे। साथ में उस कार्य से संबंधित जो भी फ़ोटोज आपके पास उपलब्ध होंगी वो फ़ोटोज आप लगाओगे या उससे संबंधित जो आपने वीडियो बनाया है उस वीडियो को जो है वो आप यूट्यूब पर भी डाल सकते हो, अपना यूट्यूब चैनल बना सकते हो, उसकी जो लिंक है वो लिंक आप शेयर कर सकते हो या अपने डायरी में उसकी लिंक जो है उसको लिख सकते हो। तो इस प्रकार से आपको वो जो अच्छा कार्य होगा उसका आप रिकॉर्ड रखोगे। तो ये तो आपकी व्यक्तिगत गतिविधियाँ होंगी। दूसरे आपकी सामूहिक गतिविधियाँ होंगी। तो सामूहिक गतिविधियों के अंतर्गत प्रत्येक जो कक्षा है उस प्रत्येक कक्षा के जो सभी विद्यार्थी हैं उन सभी विद्यार्थियों के ग्रुप बनाए जाएंगे। प्रत्येक ग्रुप में लगभग आठ से दस सदस्य होंगे। प्रत्येक ग्रुप का एक ग्रुप लीडर होगा, एक समूह नेता होगा और बाकी जो सदस्य हैं वह उस समूह नेता के निर्देशन में कार्य करेंगे। सामूहिक गतिविधियों के अंतर्गत आपको एक प्रोजेक्ट निर्धारित करना है, एक परियोजना आपको निर्धारित करनी है। जैसे मान लीजिए कि बहुत सारी ऐसे प्रोजेक्ट हैं जो सुझाव के तौर पे यहाँ दिए हुए हैं, मैं उसकी चर्चा करूँगा। जैसे मान लीजिए कि आपको आपने प्रोजेक्ट बनाया कि आप किसी बंजर भूमि को हरा भरा करना चाहते हैं, वहाँ वृक्षारोपण करना चाहते हैं, तो आपका प्रोजेक्ट का उद्देश्य हो गया वृक्षारोपण। अब आपके जो सारे सदस्य हैं उस पूरे वर्ष के दौरान वहाँ वृक्षारोपण करेंगे, उन वृक्षों को पानी डालेंगे और उनकी लगातार देख रेख करेंगे, सर्दी के समय उनकी देखभाल करेंगे। तो पूरे वर्ष के दौरान आपका वो प्रोजेक्ट रहेगा। उस प्रोजेक्ट से संबंधित जो भी फ़ोटोज होंगी, वीडियो होंगी, वो आप अपने पास रखेंगे और साथ में ग्रुप लीड ग्रुप लीडर जो होगा वो एक फ़ाइल को संधारित करेगा। उसमें इस प्रोजेक्ट से संबंधित मासिक जो गतिविधियाँ, प्रत्येक माह की जो गतिविधियाँ हैं उसकी एक रिपोर्ट जो है वो कॉलेज में सबमिट करेगा, वो प्रस्तुत करेगा। तो ये जो सामूहिक गतिविधियाँ जो हैं उसके आधार पर भी आपके जो पचास अंक हैं वो निर्धारित किए जाएंगे। तो यहाँ इस आनंदम के अंतर्गत दो प्रकार की गतिविधियाँ, एक व्यक्तिगत गतिविधियाँ जो आप प्रत्येक जो विद्यार्थी होगा जो अपने दैनिक जीवन में जो अच्छे कार्य करेगा उसको अपने डायरी में मेंटेन करेगा। दूसरी सामूहिक गतिविधियाँ होंगी जिसमें प्रत्येक समूह जो है वो एक प्रोजेक्ट का निर्धारण करेगा, उस प्रोजेक्ट को पूरे साल में उसको कंप्लीट करेगा और लास्ट वर्ष के अंत में उस प्रोजेक्ट रिपोर्ट को कंप्लीट करके उसके साथ साथ जो भी फ़ोटोज़ हैं उनको संलग्न करके उसका पूरा विवरण देके और किस प्रकार से आपको उसका विवरण देना है उसकी एक रूपरेखा भी मैं आपको साथ वो साझा करूंगा, यहाँ पर डिस्कस करूंगा। तो वो सारी जो रिपोर्ट है वो आपको आपका जो मेंटर होगा, मेंटर का मतलब है कि जो भी आपके व्हाट्सएप ग्रुप के जो मतलब एडमिन हैं या जो उस व्हाट्सएप ग्रुप को चला रहे हैं कॉलेज के जो लेक्चर, वो आपके मेंटर होंगे। उस मेंटर को आपको वो सबमिट करनी होगी। वो प्रोजेक्ट रिपोर्ट जो आपकी सबमिट होगी उसके आधार पे फिर आपके ग्रुप के जो सभी सदस्य हैं उनको किस प्रकार से उनकी प्रत्येक की भागीदारी रही उसके जो है उसके आधार पर आपके 50-50 जो मार्क्स होंगे वो निर्धारित किए जाएंगे। तो सामूहिक गतिविधियां और व्यक्तिगत गतिविधियों के आधार पे आपका ये 100 अंक का जो पेपर होगा उस 100 अंक के पेपर में आपको अंक दिए जाएंगे। तो ये महत्वपूर्ण है क्योंकि आपके श्रेणी श्रेणी निर्धारण में ये अंक हैं वो जोड़े जाएंगे। तो सामूहिक गतिविधियों में आप क्या काम कर सकते हैं उसकी चर्चा हम बाद में करेंगे। उसके अंतर्गत आपको एक प्रोजेक्ट जो है वो निर्धारित करना पड़ेगा। वो प्रोजेक्ट में क्या क्या आप प्रोजेक्ट ले सकते हैं उसमें कुछ सुझाव यहाँ आगे दिए गए हैं। तो ये एक पूरे सेमेस्टर जो है, अपने सेमेस्टर सिस्टम है नहीं, वार्षिक प्रणाली है, तो उस आपको एक साल में एक प्रोजेक्ट कंप्लीट करना है। उस प्रोजेक्ट जो है वो आपका 50 नंबर का होगा प्रत्येक विद्यार्थी के लिए। और उसके बाद में इसमें आपको वो मेंटर को सबमिट करना होगा। प्रत्येक कॉलेज को ये सुनिश्चित करना है कि जिन परियोजना के अंतर्गत विद्यार्थी कार्य कर रहे हैं उनका मूल्यांकन करने के लिए महाविद्यालय स्तर पर प्रोजेक्ट असेसमेंट कमेटी पीएससी का गठन किया जाएगा। यानी आपकी जो भी प्रोजेक्ट फाइल है हमें मिलेगी उसका मूल्यांकन जो है वो महाविद्यालय स्तर पर एक कमेटी बनाई जाएगी और कमेटी के जो सदस्य हैं वो उसका मिलकर मूल्यांकन करेंगे और प्रत्येक विद्यार्थी को उस उसकी जो भी गतिविधियों में कितनी हिस्सेदारी है उसके आधार पर फिर उसकी मार्किंग की जाएगी। इसके अलावा यहाँ पर यह भी उन्होंने प्रावधान रखा है कि द्वितीय वर्ष यानी सेकेंड ईयर, फाइनल ईयर और जो पीजी के फाइनल ईयर के जो विद्यार्थी हैं वो भी अगर कोई अच्छा कार्य करते हैं, हालांकि उनके लिए ये उसके मार्क्स नहीं जोड़े जाएंगे, उनके मार्क्स नहीं जोड़ेंगे, लेकिन वो भी अगर अच्छा कार्य करते हैं और एक डायरी मेंटेन करते हैं तो उनके अच्छे कार्यों के लिए उनको भी आगे एक प्रशंसा प्रमाण पत्र दिया जाएगा और जो उनके आगे करियर को सुदृढ़ बनाएगा उसमें वो हेल्पफुल रहेगा। जो प्राइवेट विद्यार्थी हैं, अभी जो नॉन कॉलेजिएट विद्यार्थी हैं उनको इस डायरी से मुक्त रखा गया है, उनको ऐसी कोई पर्सनल डायरी नहीं बनाई नहीं बनानी होगी, लेकिन फिर भी उनको प्रोजेक्ट रिपोर्ट अपने परीक्षा केंद्र पर नियत तिथि पर ऑफलाइन यानी हार्ड कॉपी जमा करवानी होगी। बाकी जो यहाँ पर ये ध्यान देने वाली बात है कि जो नॉन कॉलेजिएट हैं उनको हार्ड कॉपी देनी होगी और जो भी रेगुलर विद्यार्थी हैं जिनका नियमित एडमिशन है उनको वो सारी जो गतिविधियों की जो रिपोर्ट है वो ऑनलाइन देनी होगी, व्हाट्सएप ग्रुप पे ही वो साझा करेंगे, उनको किसी प्रकार की हार्ड कॉपी है वो नहीं देनी होगी। स्वयंपाठी विद्यार्थियों के लिए एक प्रायोगिक जो शुल्क है वो भी उसको उसके लिए चुकाना पड़ेगा। एक निर्धारित जो शुल्क है वो चुकाई चुकाने के बाद में उसका वो प्रोजेक्ट रिपोर्ट है वो सबमिट होगी।
तो विद्यार्थियों में नेतृत्व के गुण का विकसित करने के लिए, आपसी प्रेम और सौहार्द विकसित करने के लिए, सकारात्मक विचारों को प्रेरित करने के लिए आनंदम विषय है वो जोड़ा गया है। यहाँ पर ये आप नोट करें कि किसी भी विद्यार्थी को इसके लिए अनुत्तीर्ण नहीं किया जाएगा, फेल कोई भी नहीं होगा, लेकिन मार्क्स जो है वो आपकी गतिविधियों के आधार पे कम या अधिक जरूर हो सकते हैं। और प्रत्येक सत्र के अंत में जो मेंटर हैं या जो ग्रुप का जो सदस्य हैं उनको भी प्रशंसा प्रमाण पत्र दिए जाएंगे। इसके बाद में जो अभी मैं आपके साथ जो आपकी प्रोजेक्ट जो आप रिपोर्ट बनाएंगे उस प्रोजेक्ट रिपोर्ट को आप कैसे बनाएंगे, उसके कौन-कौन से बिंदु हैं। तो प्रोजेक्ट रिपोर्ट बनाने के लिए सबसे पहले परिचय, आपको परिचय देना होगा कि आप किस प्रोजेक्ट पे काम कर रहे हैं। जैसे आप वृक्षारोपण कर रहे हैं तो आपका जो परिचय होगा वो उस किसी बंजर भूमि में वृक्षारोपण का आपका परिचय हो गया प्रोजेक्ट का। उसके बाद में उसका उद्देश्य क्या है, क्या किस उद्देश्य से आप ये कर रहे हैं। उसके बाद में आप कौन से क्षेत्र में कर रहे हैं, उस क्षेत्र का नाम, उसका पूरा पता आपको लिखना होगा। उस प्रोजेक्ट को कंप्लीट करने में किन किन लोगों को लाभ होगा, तो आपके जो लाभार्थी कौन है उस उन लोगों का विवरण देना होगा। पांचवा जो बिंदु है, इसके अपनाई जाने वाली पद्धति या प्रक्रिया का विवरण, यानी इस प्रोजेक्ट को कंप्लीट करने के दौरान आपका आप कैसी पद्धति का प्रयोग कर रहे हैं, किन किन प्रक्रियाओं का आप उपयोग कर रहे हैं, उस सब का कंप्लीट जो विवरण है वो यहाँ आपको देना होगा। इस प्रोजेक्ट को कंप्लीट करने के दौरान अगर आपको किसी सरकारी या गैर सरकारी संगठन की सहायता प्राप्त हुई है तो वो सहयोग जो है वो भी कितना हुआ है और किन व्यक्तियों के द्वारा हुआ है, उसका पूर्ण पूर्ण जो विवरण है वो यहाँ पर देना होगा। उसके बाद में आपके जो ग्रुप के जो सदस्य हैं या जो विद्यार्थी हैं उन सभी विद्यार्थी के हस्ताक्षर होंगे। तो ये प्रोजेक्ट जो रिपोर्ट है आपको वर्ष के अंत में इसको कंप्लीट करके इसको सबमिट करना होगा। प्रत्येक महीने के अंत में भी आपको एक आनंदम दिवस मनाया जाएगा। जैसे रेगुलर क्लासेस शुरू हो जाती हैं, एक आनंदम दिवस प्रत्येक महीने के अंतिम सप्ताह में किसी भी दिन एक आनंदम दिवस मनाया जाएगा। उस आनंदम दिवस के दिन आपकी जो प्रोजेक्ट है या आपका जो परियोजना है उसने कहाँ तक प्रोग्रेस की है उसके बारे में आपको उस आनंदम दिवस के अंतर्गत उसके उस दिन के उस दिन को जो ग्रुप का लीडर होगा वो अपनी एक रिपोर्ट पेश करेगा। वो ये बताएगा कि उनका जो प्रोजेक्ट है वो कहाँ तक पहुँच चुका है या वो कि उसमें कितना कार्य कर चुके हैं। तो आनंदम दिवस जो है वो प्रत्येक महीने के अंतिम सप्ताह को मनाया जाता है। अब यहाँ पर कुछ सुझाव हैं व्यक्तिगत गतिविधि के अंतर्गत आप क्या-क्या कार्य कर सकते हैं, तो उससे रिलेटेड कुछ सुझाव हैं, आप ये काम कर सकते हैं। जैसा आप जानते हो दैनिक जीवन में कहीं कोई इलेक्ट्रॉनिक उपकरण या कोई कोई ऐसा उपकरण जो काम कर रहा है उसका मतलब वहाँ पर उपयोग नहीं है तो आप उसको बंद कर दोगे। आप कहीं जा रहे हैं, कोई कचरा बिखरा आप उसको हटा देते हैं। कहीं जो नल चल रहा है उसको आप बंद कर देते हैं। किसी जानवर के साथ अगर कहीं क्रूरता हो रही है, किसी जानवर को मारा जा रहा है, आपने उस क्रूरता को रोका है।
कहीं कोई मृत जानवर है तो उसको कहीं सड़क पे पड़ा है, आपने उसको उठाने में या वहाँ से हटाने में आपने सहायता की है। कहीं आपने वृक्षारोपण किया है, पौधों को सींचा है। तो इस प्रकार से बहुत सारे कार्य जो आप दैनिक जीवन में अपन इधर उधर देखते हैं या करते भी हैं तो उनको आप करना और उसको अपने डायरी में उसको, उसका विवरण लिखोगे। इसके बाद में कुछ सामूहिक गतिविधियाँ जो एक प्रोजेक्ट के रूप में आप कंप्लीट करोगे, वो क्या क्या हो सकती हैं तो यहाँ पर ये कुछ सुझाव दिए गए हैं। जैसे बिजली एवं पानी के संरक्षण हेतु चिन्हित क्षेत्र या कॉलोनी या ऑफ़िस में नए पोस्टर के माध्यम से जन जागरूकता बढ़ाने वाले कार्यक्रम। जैसे आपने किसी एक कॉलोनी का चयन कर लिया और उस कॉलोनी में जाकर आप वहाँ के जो लोग हैं, उनको बिजली एवं पानी के संरक्षण हेतु आप उनको जागरूक करोगे तो जागरूक करने के लिए आप पोस्टर का उपयोग कर सकते हो, वहाँ पर आप लोगों की मीटिंग कर सकते हो और ऐसे कोई कार्यक्रम आप ऑर्गेनाइज कर सकते हो या किसी लोगों को कार्यक्रम जो करने वाले हैं या उनको आप वहाँ ले जा सकते हो तो इस प्रकार से आप ये एक पूरा प्रोजेक्ट कंप्लीट कर सकते हो। कचरा निस्तारण के लिए भी आप लोगों में जागरूकता अभियान चला सकते हो। गाय, घायल और बीमार जो जानवर हैं उनकी देखभाल हेतु आप कोई प्रोजेक्ट कर सकते हो। तो ये बहुत सारे सुझाव यहाँ पर दिए गए हैं, जैसे पेड़ों की अनाधिकृत जो कटाई है, जहाँ पेड़ों की कटाई हो रही है ऐसा कोई क्षेत्र आपको दिखाई देता है तो उसकी आप लगातार मॉनिटरिंग करते रहें कि वहाँ कहीं लोग पेड़ तो नहीं काट रहे हैं, आप अपने रेगुलर वहाँ जाकर उसको देखते हैं, तो ऐसा कोई प्रोजेक्ट आप कंप्लीट कर सकते हैं। या फिर किसी स्थान पर वृक्षारोपण का कार्यक्रम है वो आप प्रारंभ कर सकते हैं, उसको प्रोजेक्ट के रूप में कंप्लीट कर सकते हैं। तो पर्यटन स्थल हैं, उनके रख रखाव, उनके जीर्णोद्धार से संबंधित आप जो लोगों में जागरूकता पैदा कर सकते हैं। चिकित्सा जो शिविर लगते हैं या कहीं रक्तदान शिविर लगते हैं तो ऐसे बच्चों या महिलाओं की चिकित्सा शिविर जो है उनका आप आयोजन करवा सकते हैं। ड्रग या अल्कोहल या नशा मुक्ति को एक अभियान के रूप में चलाकर लोगों में आप जागरूकता पैदा कर सकते हैं, लोगों को इसके लिए प्रेरित कर सकते हैं। सामूहिक योग या ध्यान के लिए विशिष्ट समूह जैसे आयु, लिंग आदि के प्रशिक्षण कार्यक्रम का आप आयोजन कर सकते हैं। तो ये बहुत सारे ऐसे कार्यक्रम हैं जिसको आप एक समूह के रूप में, एक प्रोजेक्ट समूह जो आपका है वो एक प्रोजेक्ट के रूप में इसको कंप्लीट कर सकता है। या फिर कोई ऐसा कोई एरिया है जहाँ लोग हैं वो कम जागरूक हैं या वहाँ जो शिक्षा का स्तर है वो कम है, तो ऐसे क्षेत्र में जाकर आप युवा जो हैं उन युवाओं को जो नए कंप्यूटर प्रोग्राम हैं या जो नए जो ऐप्स आ रहे हैं जिसमें ऑनलाइन बैंकिंग की जा सकती है, जो और भी बहुत सारे ऐसे कार्यक्रम हैं या ऐसे प्रोग्राम हैं जो ऑनलाइन जो ऐप के द्वारा आप कर सकते हैं, तो ऐसे ऐप्स के बारे में आप लोगों में जागरूकता पैदा कर सकते हैं। बेटी बचाओ और बेटी पढ़ाओ अभियान के प्रति लोगों में जागरूकता और उसके बालिकाओं के सर्वांगीण विकास और सशक्तिकरण के कार्यक्रम हैं वो आप कर सकते हैं। तो ऐसे कई सौ सुझाव हैं यहाँ पर दिए हुए हैं। ये सारे जो पीडीएफ हैं वो ग्रुप में आपको शेयर कर दिए जाएँगे या फिर कर दिए गए होंगे। तो ऐसे में से किसी एक कार्यक्रम को आप प्रोजेक्ट के रूप में चयन करोगे, आपके जो सभी सदस्य हैं वो मिलकर एक प्रोजेक्ट के रूप में चयन करेंगे। ग्रुप लीडर जो है वो इस प्रोजेक्ट फाइल को मेंटेन करेगा।
तो ये अभी जो एक सामूहिक गतिविधियाँ जो हैं वो अभी इनको प्रारंभ करना थोड़ा मुश्किल है, क्योंकि कोविड नाइन्टीन के कारण अभी क्लासेज हो नहीं पा रही हैं, तो आप कॉलेज में नहीं आ पा रहे हो, ना हम आपको पूरी तरह से जानते हैं, ना आप एक दूसरे को अच्छी तरह से जानते हो। तो समूह में ये गतिविधियाँ करना अभी थोड़ा व्यवहारिक नहीं है। तो अभी आप केवल व्यक्तिगत जो गतिविधियाँ हैं उन्हीं पे ध्यान दें। जैसे कुछ अच्छा जो समय आएगा या जब हम क्लासेस शुरू होंगी तो ये सामूहिक गतिविधियाँ हैं वो ऐसे स्थिति में प्रारंभ की जा सकती हैं। तो इस प्रकार ये जो आनंदम है वो एक नया विषय है, एक आनंददायक, जैसा कि नाम से स्पष्ट है, एक आनंददायक विषय है। आपको आनंद की अनुभूति होगी, प्रसन्नता का एहसास होगा। तो इसको आप बिल्कुल एक प्रसन्न चित्त से, इसको बोझ न समझते हुए, ऐसे इस विषय को आनंद लेते हुए आप इसमें कार्य कीजिए, बढ़ चढ़ कर कार्य कीजिए, दूसरों को भी प्रेरित कीजिए। कुछ जो शंकाएँ हैं जो विद्यार्थियों को इससे संबंधित हो सकती हैं, प्रश्न हो सकते हैं, तो वो प्रश्न क्या है, इसके कुछ जो आंसर यहाँ पर दिए गए हैं। क्या ये सभी कक्षा के छात्रों पर लागू है? तो ये मैंने आपको बता दिया, केवल प्रथम वर्ष के विद्यार्थी, चाहे वो स्नातक के हैं या फिर स्नातकोत्तर, उन पर लागू होता है। क्या अन्य कक्षाओं के छात्रों को भी आनंदम विषय पढ़ना पड़ेगा? जैसा कि मैंने बताया कि इससे संबंधित ना कोई किताब आपको पढ़नी है, ना कोई थ्योरेटिकल कोई एग्जाम होगा, ये बिल्कुल प्रैक्टिकल विषय है। बाकी सेकेंड ईयर और फाइनल ईयर के विद्यार्थी जो हैं वो स्वेच्छा से इसमें कार्य कर सकते हैं, हालांकि उनके लिए ये अनिवार्य नहीं है। प्रथम वर्ष के विद्यार्थियों के लिए यह एक अनिवार्य विषय के रूप में है। इसका उद्देश्य आपको पता है, इसका उद्देश्य क्या है? तो बच्चों को समाज से जोड़ना, समाज में एक सौहार्द उत्पन्न करना, समाज सेवा की भावना को प्रेरित करना, ये इसके उद्देश्य हैं। संवेदनशीलता समाज के प्रति या सार्वजनिक स्थलों के प्रति, पर्यावरण के प्रति एक संवेदनशीलता बच्चों में विकसित करना, जिससे वो एक संवेदनशील, एक जिम्मेदार नागरिक बने, ये अभी जो वर्तमान स्थिति को देखते हुए काफ़ी आवश्यक भी लग रहा है। छात्रों को कैसे मदद करेगा? तो सबसे पहली बात तो इसका जो सबसे बड़ा जो बेनिफिट है वो विद्यार्थियों में अच्छे गुणों का विकास होगा, उसमें नैतिक गुणों का विकास होगा, संस्कार अच्छे विकसित होंगे। ये सबसे जो मेन जो इसका उद्देश्य है वो यही है। साथ में आपको पता है कि इसके जो नंबर हैं, इसके जो मार्क्स हैं वो आपकी अंक तालिका में जोड़े जाएंगे, तो आपको अपना कैरियर निर्धारण में भी ये योगदान करेगा। लिखित परीक्षा, इसकी कोई लिखित परीक्षा नहीं होगी, केवल आपकी व्यक्तिगत और सामूहिक गतिविधियों से संबंधित जो प्रोजेक्ट या जो फाइल होंगी उसी के आधार पर आपकी मार्किंग होगी। मार्कशीट में इसके अंक दर्शाए जाएंगे। और ये क्या विषय में प्राप्त अंक या ग्रेड कुल प्रतिशत को प्रभावित करेंगे? तो बिल्कुल ये कुल प्रतिशत को प्रभावित करेंगे। जैसे मान लीजिए कि आप अब तक आपके 600 अंक का पूर्णांक होता था तो अब वो 700 का हो जाएगा, और आनंद में आप कितने जो अंक लेकर आते हैं उसके आधार पर फिर आपकी श्रेणी निर्धारित होगी। इसका शुल्क क्या है? तो आनंदम का वैसे कोई शुल्क नहीं है, लेकिन जो नॉन कॉलेजिएट जो विद्यार्थी हैं उनके लिए प्रायोगिक शुल्क लिया जाएगा।
तो कितने प्रकार की गतिविधियाँ करनी होंगी इस विषय के तहत? तो दो प्रकार की गतिविधियाँ करनी होंगी, व्यक्तिगत गतिविधियाँ और सामूहिक गतिविधियाँ, जिसकी डिटेल में मैं चर्चा आपके साथ कर चुका हूँ। व्यक्तिगत गतिविधियाँ जो आप दैनिक जीवन में जो भी अच्छा कार्य करते हैं समाज के लिए या किसी व्यक्ति विशेष के हित के लिए, तो वो व्यक्तिगत गतिविधियाँ हैं। एक छात्र समूह को, एक ग्रुप को कितने प्रोजेक्ट करने होंगे? तो सेमेस्टर सिस्टम में प्रति सेमेस्टर एक प्रोजेक्ट करना होगा, जबकि जहाँ पर वार्षिक योजना है वहाँ पर प्रतिवर्ष एक प्रोजेक्ट करना होगा। तो अपने कॉलेजों में वार्षिक योजना है तो आपको एक साल में एक प्रोजेक्ट कंप्लीट करना होगा। आनंदम दिवस क्या है? तो मैंने आपको बताया कि हर महीने के अंतिम सप्ताह में किसी भी दिन यह आनंदम दिवस मनाया जा सकता है और इस दिन के अंतर्गत जो ग्रुप समूह, ग्रुप जो समूह है उसका जो नेता है वो अपने ग्रुप की जो प्रोग्रेस रिपोर्ट है उसको पेश करेगा। वो बताएगा कि अपना प्रोजेक्ट जो है वो कितना वो कार्य कर चुके हैं और अभी वो क्या कार्य कर रहे हैं। पोस्टर के माध्यम से उसको वो प्रदर्शित कर सकता है या फिर कोई वीडियो बनाकर भी वो उसको प्रदर्शित कर सकता है। मूल्यांकन का मापदंड क्या होगा? तो मैंने आपको बताया कि मूल्यांकन का जो मापदंड है वो यहाँ पर देखिए आप दिया हुआ है। तो वार्षिक योजना में एक परियोजना आप एक प्रोजेक्ट कंप्लीट करो, करोगे, एक समूह एक प्रोजेक्ट कंप्लीट करेगा तो वो सौ अंक का आपका ये पूर्णांक होगा। तो मापदंड के लिए यहाँ पर देखिए मेंटर को प्रस्तुत दैनिक डायरी, यानी प्रत्येक जो विद्यार्थी होगा अपनी एक व्यक्तिगत डायरी बनाएगा। वो व्यक्तिगत डायरी जो है वो वार्षिक पद्धति में दस अंक की होगी, यानी दस अंक आपके उसके आधार पर दिए जाएंगे। उसके बाद में आप परियोजना की जो रूपरेखा बनाओगे कि आप कैसे उस प्रोजेक्ट को कंप्लीट करोगे, उस रूपरेखा के बीस अंक होंगे। प्रत्येक विद्यार्थी को इस बीस अंक में से, बीस में से वो अंक दिए जाएंगे। उसके बाद में आनंदम दिवस पर आपकी उपस्थिति और आपकी भागीदारी कितनी है, यानी आनंदम दिवस में आप कितनी बार आप प्रेजेंट हुए, तो आपकी वो प्रेजेंस कितनी है उसके आधार पे जो बीस अंक की ये होगी आपकी उपस्थिति के आधार पे उसमें से अंक दिए जाएंगे। तो ये पचास अंक का जो ये है ये पचास अंक का होगा। उसके बाद में परियोजना या जो प्रोजेक्ट है उस प्रोजेक्ट रिपोर्ट में आपकी कितनी भागीदारी रही है, आपने उसमें कैसा काम किया है, वो जो प्रोजेक्ट रिपोर्ट है यानी जो सामूहिक जो आप प्रोजेक्ट कंप्लीट करोगे वो भी पचास अंक का होगा। तो उस पचास अंक के आधार पे उस पचास अंक में से आपको अंक दिए जाएंगे। तो इस प्रकार से टोटल सौ अंक का होगा। यानी पहली जो आपकी दैनिक डायरी है वो दस अंक की होगी। उसके बाद में प्रोजेक्ट की जो रूपरेखा आप प्रत्येक विद्यार्थी एक अपनी रूपरेखा बनाएगा उसका वो बीस अंक का होगा। उसके बाद में आनंदम दिवस पे आपकी उपस्थिति और भागीदारी कितनी है ये बीस अंक का होगा। तो ये पचास अंक का आपकी व्यक्तिगत गतिविधियों के आधार पे होंगे और बाकी जो पचास अंक हैं वो आपकी सामूहिक गतिविधियां जो प्रोजेक्ट आप कंप्लीट करोगे उसमें आपकी कितनी भागीदारी रही उसके आधार पे तय होंगे। तो ये कुल मिला के सौ अंक का आपका जो है वो पूरा विषय है वो होगा। अब प्रोजेक्ट रिपोर्ट जो आपकी पचास अंक की है उस प्रोजेक्ट रिपोर्ट जो आपकी पचास अंक की है उसका आगे इसका विभाजन किया गया है। तो उस प्रोजेक्ट रिपोर्ट में आप देख सकते हैं कि छात्र समूह द्वारा अपनाए गए प्रोजेक्ट की गतिविधियों की वीडियो, तो वो वीडियो दस अंक का होगा। अगर आप उससे संबंधित वीडियो बनाते हैं तो उसमें दस अंक का है वो वीडियो। सामाजिक गतिविधियों में छात्रों का योगदान एवं सहभागिता, कितनी छात्र की जो है पर्टिकुलर छात्र का फ़ोटो में कितनी बार आया है, उसकी सहभागिता कितनी रही है, तो वो दस अंक का होगा। समस्याओं का निस्तारण, चुनौतीपूर्ण मसलों पर कार्य एवं रचनात्मकता, तो वह तीस अंक का होगा। तो ये पूरी जो प्रोजेक्ट जो रिपोर्ट है आपकी, यानी ये जो सामूहिक गतिविधि है उसके जो पचास नंबर हैं वो इस प्रकार से विभाजित हैं। वीडियो रिकॉर्डिंग आप करते हो तो वो दस अंक का है। छात्रों का योगदान सहभागिता आपकी कितनी रही वो दस अंक का, और समस्याओं का निस्तारण आपने कैसे किया और चुनौतीपूर्ण मसलों पर आपने कैसे कार्य किया, आपकी रचनात्मकता कैसी है, तो ये तीस अंक का होगा। तो इस प्रकार से एक कुल सौ अंक का ये पूर्णांक होगा इस विषय का, जिसमें पचास अंक आपकी सामूहिक गतिविधियों के आधार पर और पचास अंक आपकी व्यक्तिगत गतिविधियों के आधार पर दिए जाएंगे। तो व्यक्तिगत जो गतिविधियां उसकी भी एक सुझाव सुझाव सूची है वो संलग्न है, और समूह गतिविधियों की भी एक सुझाव सुझाव सूची है वो संलग्न है, जिसकी चर्चा मैं कर चुका हूँ। तो ये आनंदम एक अच्छा विषय है, इसको आप बिल्कुल आनंद के साथ, प्रसन्नता के साथ इसको लीजिए। इसमें किसी प्रकार का आप बोझ मत समझिए और आपके लिए अच्छा रहेगा, आपके कैरियर के लिए भी, आपके जीवन के लिए भी, आपके जीवन में आगे बढ़ने के लिए भी ये काफ़ी लाभदायक होगा। इसी आशाओं और इसी कामनाओं के साथ ये आयुक्तालय ने ये पहल है वो प्रारंभ की है। तो आपका सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। और भी किसी प्रकार की अगर आपको कोई क्वेरी है या समझ में नहीं आ रही है तो आप व्हाट्सएप पे डाल के पूछ सकते हैं। Thank you.